Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today science. आज हम लोग Science से जानेंगे एमसीक्यू जो मैंने प्लांटेशन और न्यूट्रिशन पर पार्ट वन की वीडियो डाली है, आप उसे जाकर देखें, उसके बाद एमसीक्यू सॉल्व करें। ये जो टॉपिक है या आने वाले जो bpsc, ठीक है, बिहार जो सुपर टेट के एग्जाम होने वाला है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सब वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखकर अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो पहले क्वेश्चन से परिचित हो जाए। ये बायो के क्वेश्चन है। परासन की परिभाषा है ए एक अर्ध पारगम्य कला में होकर विलय का प्रभाव, बी कला के बगैर जल का प्रभाव, सी अर्ध परागम्य कला में होकर कम से अधिक सांद्रता की ओर विलायक जल का प्रभाव, डी उपयुक्त में से कोई नहीं। आप प्रश्नों को समझें, उसके बाद इसका उत्तर दें, क्योंकि आपके एग्जाम में निगेटिव मार्क रहेंगे। Okay, its answer is C, अर्ध परागम्य कला में होकर कम से अधिक सांद्रता की ओर विलायक जल का प्रभाव। Come to the second number question. अधिक लवण वाले विलयन में एक कोशिका को रखने पर वह सिकुड़ जाती है क्योंकि ए लवणीय जल कोशिका में प्रवेश करता है, बी जल बाह्य परासन द्वारा बाहर निकलता है, सी कोशिका द्रव विघटित हो जाता है, डी खनिज लवण कोशिका भित्ति को तोड़ देता है। आप न्यूट्रिशन और प्लांटेशन जो मैंने वीडियो बनाई है उसे आप जरूर देखें, उसके बाद इस प्रश्न को सॉल्व करें। ओके, सेकंड नंबर का उत्तर हो जाएगा बी, जल बाह्य परासन द्वारा बाहर निकलता है। Come to the third number. यदि एक कोशिका आकार में न्यूनीकृत होती है जब यह एक विलयन में सब रख दी जाती है, ऐसा विलयन होता है hypo, hypotonic, hypotonic, sorry, B hypertonic, C isotonic, D संतृप्त। आप प्रश्नों को समझ लें, उसके बाद इसका उत्तर दें। आप थर्ड नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is B hypertonic. यानी यदि कोशिका आकार में न्यूनीकृत होती है जब यह एक विल-, विलयन में सब रख दी जाती है तो ऐसे विलयन को हम लोग क्या बोलते हैं, हाइपरटोनिक। ठीक है, come to the four number question. एक कोशिका आयतन में बढ़ती है जब वह रखी जाती है ए एक सम परासरी विलयन में, बी एक अति परासरी विलयन में, सी एक अल्प परासरी विलयन में, डी इनमें से कोई नहीं।
एक कोशिका आयतन में बढ़, एक कोशिका आयतन में बढ़ती है जब वह, जब यह रखी जाती है। आप फोर्थ नंबर को उत्तर दें। Okay, its answer is C, एक अल्प परासरी विलयन में। Come to the fifth number question, बीज फूलते हैं जब जल में रखे जाते हैं। ए परासरण के कारण, बी अंतःशोषण के कारण, सी जलीय अपघटन के कारण, डी जीव द्रव कुंचन के कारण। आप बताइए, बीज फूलते हैं जब जल में रखे जाते हैं। आप फिफ्थ नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is B, अंतःशोषण के कारण। Come to the six number, लकड़ी के बने दरवाजों का वर्षा ऋतु में फूलना होता है। ए अंत प्रसारण के कारण, बी अंतःशोषण के कारण, सी कोशिकत्व के कारण, डी बीज बीजीव द्रव संकुचन के कारण। आप प्रश्न को समझें, क्या पूछा जा रहा है? लकड़ी के बने दरवाजे का वर्षा ऋतु में फूलना होता है। ऑप्शन को देख लें। Okay, its answer is B, अंतःशोषण के कारण। Come to the seven number, उर्वरकों का अतिरिक्त मात्रा में प्रयोग पौधों की मृत्यु का कारण बनता है। माने जब आप उर्वरक ज्यादा डाल देते हैं पौधों में तो मृत्यु। ए अंत परासरण के कारण, बी बाह्य परासरण के कारण, डी अंतःशोषण कारण, डी स्फीति के कारण। आप सेवन नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is B, बाह्य परासरण के कारण। Come to the eight number, पौधों में जल का परिवहन होता है। मैंने पौधे जल को एडॉप्ट करते हैं कैसे? ए कैम्बियम द्वारा, बी फ्लोएम द्वारा, सी जाइलम द्वारा, डी बाह्य त्वचा द्वारा। आप एट नंबर को उत्तर दें। Okay, its answer is C, xylem द्वारा। यानी जो पौधे होते हैं वो जल का परिवहन कैसे करते हैं? जाइलम द्वारा। Come to the nine number, भूमि में पौधों की जड़ों के लिए उपलब्ध जल होता है। ए कोशिका जल, बी आर्द्रताग्राही जल, सी गुरुत्वीय जल, डी इनमें से कोई नहीं। आप बताएं इसका सही उत्तर क्या होगा? नाइन नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is A, कोशिका जल। भूमि में पौधों की जड़ों के लिए उपलब्ध जल होता है कोशिका जल। ठीक है, देखिए ना केवल BPSC में ही काम नहीं आएंगे, बल्कि आप जितनी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं वहां ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Come to the ten number, पौधों की वृद्धि के लिए कितने आवश्यक तत्वों की जरूरत होती है?
यहाँ देखिए, गौर कीजिए क्वेश्चन को। पौधों की वृद्धि के लिए कितने आवश्यक तत्वों की जरूरत होती है? A six, B ten, C sixteen, D twenty one. आप टेन नंबर को उत्तर दें। Okay, its answer is C, यानी सिक्सटीन। पौधों की वृद्धि के लिए कम से कम सोलह तत्वों की जरूरत होती है। कम टू द इलेवन नंबर, धान का खैरा रोग, लघुपद रोग किस तत्व की कमी से होता है? इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपके BPSC एग्जाम में। ए जस्ता, B copper, C calcium, D magnesium. आप इलेवन नंबर को उत्तर दें। Okay, its answer is A, यानी धान का खैरा रोग या लघुपद रोग जस्ता की कमी से होता है। Come to the twelve number. Twelve number में क्या है, इसे भी गौर करें। फूल गोभी का विटेल रोग किस तत्व की कमी से होता है? A zinc, B M O, C C U, D M G. A Z N, B M O, C C U, D M G. आप ट्वेल्व नंबर का उत्तर दें। शॉर्ट फॉर्म दिया गया है। ओके ओके, ट्वेल्व नंबर का उत्तर हो जाएगा बी, यानी फूल गोभी का विटेल रोग एमओ की कमी से होता है। कम टू द थर्टीन नंबर, पत्तियों की हरिमहीनता किसकी कमी से होती है? A C A, B M G, C M O, D C U. पत्तियों में जो हरापन, हरीमहीनता, हमको लग रहा है कि यहाँ पूछा जा रहा है आपसे कि हरापन जो कम होता है किसकी कमी से होता है। Come to the thirty number, अब इसका उत्तर दें। Okay, its answer is B M G. ठीक है, कम टू द फोर्टीन नंबर, पौधों में वायवीय भागों में से वाष्प के रूप में जल हानि को कहते हैं। ए परासरण, बी श्वसन, सी प्रकाश संश्लेषण, डी वाष्पोत्सर्जन। आप फोर्टीन नंबर को उत्तर दें। फोर्टीन नंबर क्या कह रहा है? Okay, its answer is D वाष्पोत्सर्जन। देखिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप दोस्तों के साथ शेयर भी जरूर करें और लाइक भी करना ना भूलें, क्योंकि आपका लाइक हमें और अच्छे से अच्छे वीडियो बनाने के लिए प्रेरित करता है। कम टू द फिफ्टीन नंबर, वाष्पोत्सर्जन वा, वाष्पो वाष्पोत्सर्जन होता है। ए तनों से, बी जड़ों से, सी पत्तियों से, डी सभी वायवीय भागों से। आप इसके उच्चारण को कर लेंगे। आप फिफ्टीन नंबर को उत्तर दें। Okay, its answer is D, सभी बाह्य भागों से। कम टू द सिक्सटीन नंबर, वाष्पोत्सर्जन में होता है। ए पत्तियों से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकलती है, बी पत्तियों से पानी वाष्प के रूप में निकलता है, सी पत्तियों से पानी बूंद के रूप में निकलता है, डी पत्तियों से ऑक्सीजन निकलती है।
अब इसे गौर करेंगे, यहाँ तीनों पॉइंट को आप देख लें और बताएं कि इसका सही उत्तर क्या होगा सिक्सटी नंबर का। Okay, its answer is B, यानी पत्तियों से पानी वाष्प के रूप में निकलती है, यानी पत्तियों से पानी वाष्प के रूप में निकलता है। ये वास-, वाष्पो, वाष्पोत्सर्जन में यही होता है। क्या होता है? पत्तियों से पानी वाष्प के रूप में निकलता है। Come to the seventy number, वाष्पोत्सर्जन मापी यंत्र क्या है? A hygrometer, B crescometer, C potometer, C clinometer. आप इस यंत्र को बताएं, इस यंत्र को क्या कहते हैं? आप सेवेंटी नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is C potometer. Come to the eighty number, पौधों में वाष्पोत्सर्जन की क्रिया किसमें होती है? ए जड़, बी तना, सी पत्ती, डी पूरा पौधा। देखिए रेलवे में भी आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। आप एटी नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is D पूरा पौधा, ठीक है। Come to the ninety number, वह दशा जिसमें वाष्पोत्सर्जन अधिक तेजी से होगा या होती है। ए वायु का निम्न वेग, बी निम्न नमी और ऊंचा तापमान, सी उच्च नमी, डी भूमि में जल की अतिरिक्त मात्रा। आप नाइन्टी नंबर का उत्तर दें। इसमें वाष्पोत्सर्जन अधिक तेजी से हो गया होती है, किसमें होती है? Okay, its answer is B निम्न नमी और ऊंचा तापमान। Come to the twenty number, पत्तियों के दो मुख्य कार्य होते हैं। ए वाष्पोत्सर्जन व श्वसन, बी श्वसन व पाचन, सी प्रकाश संश्लेषण और श्वसन, डी प्रकाश संश्लेषण और वाष्पोत्सर्जन। पत्तियों के दो मुख्य कार्य होते हैं। आप ट्वेंटी नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is D प्रकाश संश्लेषण और वाष्पोत्सर्जन। मैंने फोटोसिंथेसिस के बारे में डिटेल मैंने जो वीडियो बनाई है उसे मैंने बताया है। Come to the twenty one number question, पौधों में होने वाली क्रियाओं में से एक है जो इनका तापमान कम कर सकती है, होती है। ए प्रकाश संश्लेषण, बी वाष्पोत्सर्जन, सी जलीय अपघटन, डी श्वसन। अब बताएं इसका सही उत्तर क्या होगा ट्वेंटी वन नंबर का। Okay, its answer is B वाष्पोत्सर्जन। Come to the twenty two number, किस क्रिया के फलस्वरूप पौधों में ऑक्सीजन का निकास एवं कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण होता है? यह भी मैंने आपको बताया है किस तरह से कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है और ऑक्सीजन को एडॉप्ट करती है, ग्लूकोज भी यहाँ फॉर्म होता है, ठीक है ना। ए प्रकाश संश्लेषण, बी वाष्पोत्सर्जन, सी परासन, डी विसरण। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। किस क्रिया के फलस्वरूप पौधों में ऑक्सीजन का निकास एवं कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण होता है? आप 22 नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is A प्रकाश संश्लेषण। Come to the twenty third number. प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में निम्नलिखित में से कौन आवश्यक है? ए कार्बन डाइऑक्साइड, इसे गौर करें, बी क्लोरोफिल, सी सूर्य का प्रकाश, डी उपयुक्त सभी। आप डिटेल वीडियो भी जरूर देखें न्यूट्रिशन प्लांट का, उसमें इन सब बातों के मैंने जिक्र की है। ओके, आप ट्वेंटी थर्ड नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is D, यानी प्रकाश संश्लेषण क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड भी आवश्यक है, सूर्य का प्रकाश भी आवश्यक है और क्लोरोफिल भी आवश्यक है। Okay, come to the twenty four number. प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या बाहर निकलता है? आप गौर करें यहां पर, A hydrogen, B carbon dioxide, C oxygen, D chloro chlorine. Twenty four number का उत्तर दें। ओके, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में क्या बाहर निकलता है? Okay, its answer is C oxygen. प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो ऑक्सीजन होता है वह बाहर निकलता है। Come to the twenty five number. निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? ए प्रकाश संश्लेषण सूर्य के प्रकाश में होता है, बी प्रकाश संश्लेषण में CO2 का उपयोग होता है, सी प्रकाश संश्लेषण में O2 का उपयोग होता है, डी प्रकाश संश्लेषण में O2 बाहर निकलता है। यहाँ आपको असत्य बतानी है। इस तरह के भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, सत्य और असत्य। आप प्रश्नों को बारीकी से पढ़ें, उसके बाद उत्तर दें। ट्वेंटी फाइव नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is C प्रकाश संश्लेषण O2 का उपयोग होता है। यह असत्य है, बाद बाकी जितने भी हैं सत्य हैं। Come to the twenty six number. प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया का प्रथम चरण है। ए कार्बन डाइऑक्साइड का स्थायीकरण, बी सूर्य के प्रकाश द्वारा क्लोरोफिल का उत्तेजन, सी पानी से ऑक्सीजन का निकलना, डी कार्बोहाइड्रेट का निर्माण। अब ट्वेंटी सिक्स नंबर का उत्तर दें। ओके, इट्स आंसर, सॉरी यहाँ आप गौर करें, इट्स आंसर इज बी सूर्य के प्रकाश द्वारा क्लोरोफिल का उत्तेजन, यानी प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया का प्रथम चरण है सूर्य के प्रकाश द्वारा क्लोरोफिल का उत्तेजन। ओके, आपने 26 क्वेश्चन कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद है आप अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।